खादी और ग्राम मुद्योग आयोक की अध्यक्ष मनोशकुमार ने मंगलवार को वारांसी में के वी आईसी के डिविजनल ओफिस के अंतरगत बारज जिलो के लाभार्तियों को साथ सो मधुमक्खी बक से दो सो एलेक्ट्रिक पार्टर वेल चार कच्ची घानी मशीने चालिस लकडी के खिलोने मशीनों और बीस वी एस बूट क्राप टूल केट पाटे गौर तलब है कि इस ऑफिस के अंतरगत मानेनिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के संसधिय शेत् दरेखुन, जगतपूर, रोहनिया, गाउं भी पड़ता है। कारिक्रम को संबोधित करते हुए के भी आईसी अध्यक्ष मनुष कुमार ने कहा कि इस्थानिय उत्पादों के उप्योग को बढ़ावा देने के लिए प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने देश के लोगो से इस्थानिय उत्पादों को अपना कर वोकल्फ और लोकल बनाने की अपील की है। प्रिधान मंत्री के इस आवान से लोगों को रोजगार मिल रहा है। इन योजनाओं के माध्यम से बेरोजगार युवाओं के लिए स्वारोजगार के अवसर पैदा होने के साथ ही इस् ने आगे कहा कि मंडल कारियाले वारंसी के अंतरगत लगभग 120 खादी संस्ताइं चलती हैं जिनके माध्यम से ग्रामिर शेत्रों में 26,000 से ज्यादा लोगों को रोजगार मिल रहा है जिसमें लगभग अस्ति प्रतिशत हिस्सा महिलाओं का है इस वित्रल कारिक्रम में खाद समोदेव विभार का यह मसीन्री टूलकिट वित्रन का कारिक्रम आयुजीत किया गया है रोनिया विधान सभा में आयुजीत इस कारिक्रम में हम लोग करीब करीब 965 मसीन्री टूलकिट वित्रन का कारिक्रम यहां पर हमारे लाभार्थियों को कर रहे हैं जिन लाभार्थि और वेस्ट वूड की मसीने हैं हम लोग यहां पर उनको भग करवा रहे हैं मोदी जी की एक गारंटी चल लेकि मोदी जो गारंटी है वो गरीबों के साथ है तो उसमें यह योजना किस तरह असला अबवान की करना है खादी ग्रामोदोग विकास योजना के तहट गाव गाव सहर सहर हम लोग हमारे नागरीकों को कैसे ग्रामिन भारत में आत्मिर्बर करना है उस दिशा में यह कारेकरम आयोजित कर रहे हैं आज मोदी जी की गैरंटी कैसे काम करती है वो मैं सभी मीडिया के साथियों से नुरोद करूँगा कि आपने सबने अपनी आँखों से शायद देखा होगा कि किस तरह से सरकार आपके दौर पूरे साजो समान के साथ बैठी है समान आपके सामने रखे हैं इससे बड़ी कोई गैरंटी हो नहीं सकती है